Hello friends, good evening. Siddhant Panwar आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम करता है। तो देखिए दोस्तों, आज अपन बात करने वाले हैं subject verb agreement के पार्ट टू की, जो कि अपन ने कल स्टार्ट करा था वीडियो के द्वारा, मैंने आपको पढ़ाया था कल और कुछ क्वेश्चंस एंड कॉन्सेप्ट्स को अपन ने डिस्कस कर लिया था। ठीक है, तो आज अपनी जो सीरीज है subject verb agreement की पार्ट टू को अपन डिस्कस करने वाले हैं। दो रूल्स देखेंगे और दोनों ही रूल्स के साथ में कुछ वोकेबलरी के वर्ड्स भी मैं आपको बाय हार्ट करवाने वाला हूँ। बाय हार्ट मीन्स आपको अच्छे तरीके से इजी वे में वर्ड्स को लर्न कराने की जो मेरी ट्रिक है, उसकी वोकेबलरी के सेशन को आपने कई बार देखा होगा और इससे प्रीवियस वीडियोस में आपने उन ट्रिक्स को, टैक्टिक्स को यूज भी किया होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो पहला रूल है, रूल नंबर फोर आपको क्या कहता है कि जब कभी भी क्वेश्चन अपने पास में इस तरीके से पूछा जाए कि नाउन या प्रोनाउन एज ए सब्जेक्ट आए, इसके बाद में अपना जो कंजंक्शन है वो साथ में यूज हो, लेकिन इसके बाद वाला पार्ट भी अगर नाउन प्रोनाउन के रूप में यूज होता है, इट मीन्स जब हमारे पास में क्लोज ऐसा बने, सेंटेंस का पार्ट ऐसा बने कि सब्जेक्ट एज ए नाउन या pronoun plus conjunction and noun या प्रोनाउन, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में हमारे पास में जो वर्ब यूज होगी वो हमेशा फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज की जाएगी। इट मीन्स जो पहला नाउन या प्रोनाउन होगा, अगर वो सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर यूज होगी, अगर वो प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल यूज होगी। ठीक है, देखिए आगे, तो जैसा अपना पहला एग्जाम्पल है, आप देखेंगे the manager as well as the employees is या आर ऑन स्ट्राइक। यहाँ पे आप देखेंगे जो कंजंक्शन है एज वेल एज, दो सब्जेक्ट्स को, फर्स्ट है अपना द मैनेजर, सेकंड अपना है द एम्प्लॉइज। तो यहाँ पे जो फर्स्ट सब्जेक्ट अपना है मैनेजर, वो कैसा है, सिंगुलर है नेचर में। ठीक है, जब सिंगुलर होगा तो हेल्पिंग वर्ब अपना इज और आर में से अपन जो यूज करने वाले हैं दैट इज इज. क्लियर, ठीक है। अब आप यहाँ पे कुछ वर्ड्स देखेंगे, दैट इज स्ट्राइक. स्ट्राइक को अगर मैं एज ए नाउन देखता हूं तो स्ट्राइक मेरे को बताता है क्या, मुझे बताता है स्ट्राइक कि ये है हड़ताल। जब अपन देखते हैं किसी कंपनी में जो एम्प्लॉयज हैं वो भूख हड़ताल पे चले जाते हैं या उनकी कुछ मांगे होती है, कुछ डिमांड्स होती है जिनको वो पूरा करवाने के लिए, फुलफिल करवाने के लिए हड़ताल पे चले जाते हैं। सेकंड अपना जो स्ट्राइक है इसका हिंदी मीनिंग होता है प्रहार करना। इसकी जो सेकंड फॉर्म आएगी स्ट्रक और स्ट्राइक। ठीक है, इनको अपन यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो कंजंक्शन आपको बेसिकली देखने को मिलेंगे इस क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चंस में, वो होगा या तो एज वेल एज से सब्जेक्ट्स जुड़ेंगे या लाइक से, अदरवाइज अपना अनलाइक से जुड़ेगा, एंड नॉट से, but, except, excluding, including, rather than, with, along with. तो बेसिकली ये कुछ वर्ड्स थे कंजंक्शन के जिनके द्वारा अपन सेंटेंसेस को सब्जेक्ट का यूज करते हुए दो सब्जेक्ट्स को जोड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा, जब अपना वापस से देखिए इस चीज को, जब अपन नाउन या प्रोनाउन को, दो नाउन या प्रोनाउन को ऐड करते हैं कंजंक्शन के साथ में, कनेक्ट करते हैं, जोड़ते हैं, उनको ज्वाइन करते हैं, तो हमारा जो फर्स्ट सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग अपनी वर्ब यूज की जाएगी, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। For example, one more example आप देखेंगे, the old man with his wife has drowned या संक। अब देखिए यहाँ पे विद के साथ में मैंने दो सब्जेक्ट्स को ज्वाइन करा है। फर्स्ट है अपना द ओल्ड मैन, सेकंड अपना है हिज वाइफ। एक वृद्ध व्यक्ति और उसकी वाइफ दो सब्जेक्ट हैं, उनको मैंने कनेक्ट करा है किसके साथ में, ज्वाइन, विद के साथ में, ठीक है। यहाँ पे क्या कहा उसने कि जब कंजंक्शन के साथ में दो नाउन या प्रोनाउन ऐड होकर के आते हैं तो वहां पे वर्ब हमेशा फर्स्ट पर्सन के अकॉर्डिंग यूज की जाएगी। तो यहाँ पे आपने देखा द ओल्ड मैन के साथ में वर्ब अपनी आई हैज, ठीक है। इसके अलावा दो वर्ड हैं ड्राउंड एंड संक। तो जब कभी भी वर्ब ड्राउन या संक यूज करने के लिए बोला जाए अपने को, तो जब सिंक इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है, ड्राउन इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है, ठीक है, दोनों का हिंदी मीनिंग क्या होता है, डूबना। लेकिन जब नॉन लिविंग थिंग्स डूबती हैं, निर्जीव वस्तुएं डूबती हैं, तो हम वहां पे सिंक वर्ब यूज करते हैं, और जब लिविंग थिंग्स डूबती हैं तो हम वहां पे ड्राउन यूज करते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैंने बताया आपको कि ओल्ड मैन और उसकी वाइफ दोनों अपने क्या हैं, लिविंग थिंग्स हैं, इसके लिए अपने को वर्ब यूज क्या करनी पड़ेगी, ड्राउन। क्लियर, ठीक है। आगे देखिए अब रूल नंबर फाइव की अपन बात करें तो ये जो अपना रूल है ये हमें क्या बताता है कि जब कभी भी दो सब्जेक्ट्स कनेक्ट होते हैं सेंटेंसेस में, और वो होते हैं या तो आइदर और के साथ में, नाइदर नोर के साथ में, नॉट ओनली के साथ में, या बट ऑल्सो के साथ में, ठीक है। जब ये दोनों ऐड होते हैं किसके साथ में, दो सब्जेक्ट जब ऐड होते हैं either or, neither nor, not only, but also के साथ में होते हैं, सॉरी, यहाँ पे मैंने बट ओनली लिख दिया, इसको आपको बट ऑल्सो करना है, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने बट ओनली करा है, इसको आपको करना है बट ऑल्सो। तो जब बट ऑल्सो के साथ में सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं दो, तो वहाँ पे जो वर्ब यूज की जाएगी वो हमेशा सेकंड सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज होगी। फॉर एग्जाम्पल अब देखिए पहला एग्जाम्पल, आइदर यू और ही हैज और have to complete the job. इसमें देखिए आप, जो सब्जेक्ट है अपना यू और ही, आइदर और के साथ में जुड़े हुए हैं दोनों। यहाँ पे जो सेकंड सब्जेक्ट है वो अपना क्या है, ही। तो ही के अकॉर्डिंग अपने पास में यहाँ पे क्या आना चाहिए, हैज आना चाहिए, ठीक है। पहला सेंटेंस क्लियर हो गया। सेकंड देखिए, जब not only Rohit but also Rohit friends, not only Rohit but also, but also और नॉट ओनली के साथ में सेंटेंस को कनेक्ट करा है अपन ने, दो सब्जेक्ट को कनेक्ट करा है। तो जो दो सब्जेक्ट हैं रोहित एंड रोहित फ्रेंड्स, इनको जब अपन ने कनेक्ट करा किसके साथ में, नॉट ओनली बट ऑल्सो के साथ में, तो यहाँ पे जो वर्ब यूज होगी वो रोहित फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग यूज होगी, दैट इज हैव, ठीक है। तो वो क्या कह रहा है आपको, रोहित और रोहित के फ्रेंड्स ने ही क्या किए, पास मार्क्स क्या करे हैं, सिक्योर करे हैं इन एग्जाम। अब एक छोटा सा कॉमन एरर यहाँ पे आपको देखने मिल रहा होगा, पासिंग मार्क्स और पास मार्क्स। तो जो अपने को एग्जाम में मिलते हैं वो अपने को पास मार्क्स होते हैं, ना कि पासिंग मार्क्स। बेसिकली बोलचाल की भाषा में अपन ग्रामीण क्षेत्र के लोग क्या बोलते हैं कि मैं तो पासिंग मार्क लेकर के आया हूँ, लेकिन ये अपना कॉमन एरर में आता है। हमेशा ध्यान रखने की बात है कि आपको पेपर में जो मार्क्स मिलते हैं वो होते हैं पास मार्क्स, ठीक है। और अगर कभी आपने देखा हो कि लोग क्या कहते हैं, मेरे इतने नंबर आ गए, मेरे उतने नंबर आ गए, तो वो नंबर नहीं होते हैं। नंबर तो पर्सन्स की, थिंग्स की संख्या को, उनकी जो आ, क्या बोलते हैं उससे काउंटिंग को अपन जब गिनते हैं तब हम लगाते हैं कि नंबर फर्स्ट अपन इतनी संख्या हो गई, इतनी संख्या हो गई, इतने नहीं हुई, ठीक है। जो अपने को एग्जाम में सिक्योर करते हैं अपन, वो सारे क्या होते हैं, मार्क्स होते हैं, अंक होते हैं। वैसे अपन बात करें किसी डिजिट की, मोबाइल नंबर की बात करें, और अपन ने कितनी नंबर बार, कितनी बार अपन ने कुछ चीज़ करेक्ट की है, वो सारी चीज़ें किसमें आती है, नंबर में, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक आपने दो रूल देखे, वापस से आप इनको बाय हार्ट करिएगा। दोनों ही रूल्स बेहतरीन क्वालिटी के थे, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपने देखे। और जैसे अपना ये टॉपिक क्लियर होगा, अपना पार्ट फर्स्ट के बाद में ये पार्ट सेकंड आप पढ़ लेंगे, फिर पार्ट थ्री आएगा, पार्ट फोर आएगा, इन सभी के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अपन बाद में करेंगे और बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। अब आप ध्यान क्या रखेंगे कि अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाना है आपको, and you have to press the bell icon right in the left corner of your video, ठीक है। इसके अलावा वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा। Thank you friends.